मैं दिल्ली से हूँ, रो स्कोर आफ्टर आंसर की। इसने आंसर की देखने के बाद में ओबीसी कैटेगरी है इसकी सत्तावन पॉइंट सत्तावन पॉइंट इसके एटी नाइन नंबर आ रहे हैं, fifty seven point eighty nine आ रहे हैं। और ये
जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है, हालांकि कई सारे वीडियो देख लिए होंगे, हमारे फेमस टीचर एस के झा सर ने भी इसके बारे में बताया। ये देख लो आप लोग, इससे पहले आप लोग खुद ही आपको ये इतना बड़ा चैनल है, टॉप तक चैनल को जानते होंगे। इन्होंने भी यहाँ पे कम्युनिटी पोस्ट किया था। इन्होंने क्या लिखा है यहाँ पे आप लोग खुद देखो अपनी अपनी आंखों से। एस टी है, इनको ध्यानपूर्वक देखो, general, OBC, E W S, S C, S T. अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से हो, आप लोग किसी भी जोन से हो, आप लोग यहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ इससे हाईएस्ट नहीं जा सकती, क्योंकि ये काफ़ी सारे बच्चों को यहाँ पे कई तो कमेंट देखें, कई तो यहाँ पे वीडियो देखें, कई सारे एग्जाम रिव्यू देखें, उसके बाद का ये मैं एनालिसिस बता रहा हूँ आप लोगों को। यहाँ पे
खुद ही देख लो, प्रत्यक्ष को कोई परिमाण की आवश्यकता नहीं होती, आप लोग खुद अपनी आंखों से देखो। ये एक लड़की का कमेंट है जिसने कमेंट किया है, मैं दिल्ली से हूँ, रो स्कोर आफ्टर आंसर की। इसने आंसर की देखने के बाद में ओबीसी कैटेगरी है इसकी सत्तावन पॉइंट सत्तावन पॉइंट इसके एटी नाइन नंबर आ रहे हैं, fifty seven point eighty nine आ रहे हैं और ये इसके रो स्कोर हैं। इसने पूछा और मैंने जवाब क्या दिया, आप लोग खुद अपनी आंखों से देख लो। मैंने भी ये जवाब दिया, मेरे, मेरे जवाब देने से पहले ही एक लड़के ने यहाँ पे जवाब दे दिया। आप लोग खुद अपनी आंखों से देखो, दिनेश सैनी ने यहाँ पे जवाब दे दिया, कॉन्ग्रेचुलेशंस इन एडवांस। एडवांस में ही ये कॉन्ग्रेचुलेशंस दे रहे हैं इनको। आप लोग खुद देख पा रहे होंगे मैं क्या क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं ये कहना चाहता हूँ, मैंने भी इनको क्या जवाब दिया था, हो जाएगा सिस्टर। मैंने भी इनको जवाब दिया था, हो जाएगा सिस्टर, आप लोगों को यहाँ पे आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। इसी के साथ में आप लोग खुद अपनी आंखों से देख पा रहे होंगे सत्तावन पॉइंट है, यानी कि पचास से लेके आप लोगों के साठ के बीच में लगभग लगभग सभी के नंबर हो रहे हैं, चाहे वो गर्ल्स हो या बॉयज हो। अगर आप लोगों को अब भी प्रत्यक्ष परिमाण की आवश्यकता, यानी कि आप लोग अपनी आंखों से नहीं देख पा रहे, तो मैं एक और कमेंट दिखाता हूं, आप लोग खुद बोलेंगे कि हाँ लगभग लगभग लगातार कई यहाँ पे एक और है, ये कमेंट देखो आप लोग यहाँ पे ये वाला कमेंट देखो, मैं नीचे एक और कमेंट दिखाता हूँ। यानी कई सारे बच्चे हैं जिनके पचास से साठ मार्क्स के बीच में हैं, कितने सारे बच्चे हैं। जैसे ये वाला कमेंट देख लो, मैंने इनको भी रिप्लाई दिया था, इनके, इनके द्वारा क्या बोला गया है, अट्ठारह अगस्त को थर्ड शिफ्ट का एग्जाम है और इनके पचास नंबर आ रहे हैं, इनके रो स्कोर पचास आ रहे हैं। मैंने इनको क्या जवाब दिया है आप लोग खुद ही खोल के देख लो इसको। जैसे ही कमेंट बॉक्स को खोलोगे तो मैंने इनसे क्या बोला है, मैंने इनसे ये बोला है कि यहाँ पे आप लोगों का चांस है। क्यों? क्योंकि आप लोग यही नहीं, मैं ही नहीं बोल रहा, ये बड़े बड़े यूट्यूब चैनल कई सारे, हम मतलब किसी भी यूट्यूब चैनल पर चल जाओ, किसी भी कम्युनिटी पोस्ट में चल जाओ, आप लोग लगभग लगभग पचास से साठ के बीच में सभी लोगों के यहाँ पे मार्क्स आ रहे हैं। और विश्वास नहीं तो और ये विश्वास ये करो आप लोग यहाँ पे एक और विश्वास अभी दिखाने वाला हूँ, ये आप लोग खुद अपनी आंखों से देखो। ये तो बहुत बड़ा यूट्यूब चैनल है, आप लोग जानते होंगे इनको, इनका जो
चैनल हैक हुआ था, आप लोगों को पता होगा इनके बारे में। इन्होंने भी कम्युनिटी पोस्ट किया है, इसके बारे में भी मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं। और सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट जो इम्पोर्टेंस हमारा जो सवाल है, सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये है हमारे, जो कि हमारे ये इमेज क्रेडिट की जा रही है, ये उनके ये एस के झा सर है ना, उनको ये इमेज क्रेडिट कर रहा हूँ मैं, क्योंकि मैंने वहीं से लिए आप लोगों को समझाने के लिए कि आखिरकार यार हो क्या रहा है। आप लोग खुद देखो अपनी आंखों से, easy paper, moderate paper, tough paper, आखिरकार जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा तो सब यहाँ पे उल्टी गंगा बह जाएगी। कहने का मतलब है आप सब लोगों के आप सब लोगों के यहाँ पे खुशी आने का चांस रहेगा, भले ही आप लोगों के अब कम मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि कम मार्क्स आने की वजह कई है। यहाँ पे विद्यार्थियों ने यहाँ पे अटेम्प्ट अटेम्प्ट किए ना, अटेम्प्ट एक तो अटेम्प्ट करना और एक सही करना, एक अटेम्प्ट करना और सही करना, दोनों में ही ज़्यादा फर्क, दोनों में ही दिन रात का फ़र्क होता है। एक तो सही क्वेश्चन करना और अटेम्प्ट करना, अटेम्प्ट तो आप लोग 89 या 90 भी कर सकते हो, पर सही कितने हैं, सही वही है 40 से 50 आते हैं, तो लगभग लगभग सभी का ये हो रहा है। पर सेल आप लोगों के यहाँ पे रो स्कोर भले से आप लोगों के 50 60 आ रहे हैं, किसी के 40 आ रहे हैं, पर खेल यहाँ पे समाप्त नहीं होता है। असली खेल तो अब चालू होने वाला है आप लोगों का, जब पर्सन नॉर्मलाइजेशन होगा ना, जैसे 2018 के 2018 का देखो आप लोग, 2022 का देखो, अगर 2018 और 2022 में आप लोग ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो ना दोस्तों, आप लोगों को खुद इतना बड़ा अंतर देखने को मिलेगा। ये नॉर्मलाइजेशन में आप लोगों को यहाँ पे, हालांकि परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है, पर एक प्रकार का नॉर्मलाइजेशन ही है ये एक प्रकार का। अगर ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करोगे, अभी जो 2018 की स्थिति कैसी थी, 2018 की जो स्थिति थी एक बार ऐसी थी जिसी के किसी के 48 आ रहे हैं, किसी के 45 आ रहे हैं, किसी के 60 आ रहे हैं, किसी के भी 60 आ रहे हो यहाँ पे, और ये 50 आ रहे हैं, या, या 44 आ रहे हैं, 45 आ रहे हैं, 40 आ रहे हैं, यहाँ तक कि किसी किसी के यहाँ पे 42 आ रहे हैं। तो उस समय की जो स्थिति कैसी थी, नॉर्मलाइज होके कितने मार्क्स हो जाते थे, 80-80 मार्क्स हो जा रहे थे, पचास पचास मार्क्स बढ़ जा रहे थे, 60 मार्क्स बढ़ जा रहे थे, मतलब लगातार 2018 में तो ये स्थिति थी। अब 2022 में भी आप लोगों के क्वेश्चन ये उठ रहा है 2022 में कि सर क्या ऐसी स्थिति हो सकती है क्या, जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा, किसी के 48 नंबर है, किसी के रो स्कोर 48 है, क्या उसका चांस है उसमें सिलेक्शन हो जाएगा ग्रुप डी में नॉर्मलाइज होके, क्योंकि परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है। पहले आप लोगों को परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन समझ लेना चाहिए, फिर आप लोग खुद ही बोल दोगे यहाँ पे कि 48 वाले का सिलेक्शन होगा या 40 वाले का सिलेक्शन होगा। सब कुछ आप लोग इस वीडियो में सीख जाओगे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होता क्या है। अब आते हैं हमारे वीडियो के नेक्स्ट स्टेप में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इतना इंपॉर्टेंट है जो कि आप समझ आप सब लोगों ने को समझना बहुत ही ज़रूरी है। आगे भी ये ग्रुप डी के एग्जाम में लागू होगा, लागू क्या सभी में लागू हो गए तो ये वाला तो जैसा कि दोस्तों आप सब लोगों को पता होगा जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है, हालांकि कई सारे वीडियो देख लिए होंगे, हमारे फेमस टीचर एस के झा सर ने भी इसके बारे में बताया, उनसे इमेज क्रेडिट करिए मैंने यहाँ पे। पर जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे साथ डिस्कस करूँगा। इससे पहले आप लोग ये देख लो, ये देख लो आप लोग, इससे पहले आप लोग खुद ही आपको ये इतना बड़ा चैनल है, टॉप तक चैनल को जानते होंगे। इन्होंने भी यहाँ पे कम्युनिटी पोस्ट किया था, इन्होंने क्या लिखा है यहाँ पे आप लोग खुद देखो अपनी अपनी आंखों से।
RRC group D marks survey पो, पोल कर रही है आफ्टर Answer Key के बाद में, ऑफिशियल Answer Key आने के बाद में, और नेगेटिव को हटाकर इन्होंने पोल किया कि नेगेटिव हटाओ और सब अपने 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 यहाँ पे रो स्कोर डालो। तो इन्होंने ऑप्शन दिया, पहला जो इन्होंने ऑप्शन दिया, अगर आप लोग ध्यान से देखो, पहले जो इन्होंने ऑप्शन दिया, क्योंकि इस पे जो वोटिंग हुई है ना वो छियासी हज़ार लोगों ने वोटिंग करी है, तो कम नहीं होती छियासी हज़ार। आप लोग खुद देख सकते हो यहाँ पे आ, लगभग लगभग एक लाख की वोटिंग हो चुकी होगी अभी तक। यदि आप लोग जाके देखो चैनल के ऊपर तो लगभग लगभग एक, एक लाख की वोटिंग होगी। तो एक लाख की वोटिंग होने के बाद में जो कंक्लूजन निकल के आ रहा है, कौन सा, कौन सा, कौन मतलब कौन सा रो स्कोर ज़्यादा है, क्योंकि आप लोग खुद देख सकते हो अपनी आंखों से ये छियासी हज़ार वोटिंग हो रही है। आप लगभग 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 देखें तो कितना वोटिंग हो गया अभी इस समय जाके देखें तो सौ के हो गया होगा। सौ के मतलब होता है आप लोगों का एक लाख, एक लाख लोगों ने भाग लिया है इस कम्युनिटी पोस्ट में। यहाँ से कंक्लूजन निकाले तो कितने मार्क्स आ रहे हैं, कितने ऑप्शन, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए थे सर ने। अब चार ऑप्शन दिए तो आप लोग ध्यानपूर्वक देखो इसको। इसमें पहला ऑप्शन दिया है आप लोगों के यहाँ पे साठ से सत्तर के बीच में, तो बीस परसेंट बच्चे हैं। अब खगे वो जो अस्सी बता रहे थे ना, अस्सी, अस्सी मार्क्स आएंगे, नब्बे मार्क्स आएंगे, सत्तर मार्क्स आएंगे, अस्सी मार्क्स आएंगे। अब खचल गए वो साठ से लेके सत्तर वाला बच्चा आज बीस परसेंट है। कहीं अस्सी का तो ऑप्शन इसमें धरा ही नहीं। क्यों? क्योंकि अस्सी का एक भी बालक नहीं है, होगा तो एक होगा, पर ससुरा उससे क्या फ़र्क पड़ता है, इस ससुरा इस कट ऑफ के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है। और दूसरा ऑप्शन इन्होंने क्या रखा है, दूसरा ऑप्शन इन्होंने रखा था यहाँ पे सबसे ज़्यादा मेजोरिटी लोगों का यही, यही है, यही है खेत की मूली। तो यहाँ पे पचास से साठ के बीच में इकतालीस परसेंट वोटिंग हुई है, इकतालीस परसेंट। आप लोग खुद सोचो जब एक लाख की वोटिंग हो चुकी है यहाँ पे, तो इकतालीस परसेंट बच्चे ऐसे आ रहे हैं जिसके सबसे ज़्यादा यही मार्क्स हैं, जिनके पचास से साठ मार्क्स आ रहे हैं। पचास से साठ के बीच में जो रो स्कोर है ना वो इकतालीस परसेंट की वोटिंग हुई है और बीस परसेंट की ये वाली हुई है। और नीचे यदि एक और, एक और देखो आप लोग, चालीस से लेके, ये भी बहुत है, चालीस से लेकर पचास के बीच में कितने की वोटिंग हुई है, तेईस परसेंट की वोटिंग हुई है। यानी कि इनकी संख्या तो ज़्यादा है ही है ही, इनकी भी संख्या ज़्यादा है। कहने का मतलब है अगर ओवरऑल इनको मैं समअप करूं, इनको दोनों को समअप करूं, तो चालीस से लेके चालीस से लेके साठ के बीच में लगभग लगभग सारे, सारे के सारे बच्चे इसी लाइन में दौड़ रहे हैं। और नीचे एक और ऑप्शन दिया था इन्होंने, दूसरा, दूसरा क्या ऑप्शन दिया था, तीस से चालीस वाले कितने हैं यहाँ पे, तो सोलह है। हालांकि इनका तो कहीं भी नहीं होगा, मुश्किल होगा सिलेक्शन, ज़्यादा चांस नहीं बनता है यहाँ पे आप लोगों का। मिनिमम आप लोग देखो, अगर इस कम्युनिटी पोस्ट को ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो तो इसमें छियासी हज़ार लगभग लगभग एक लाख बच्चों ने यहाँ पे भाग लिया है, जिसमें से आप लोगों के इकतालीस परसेंट की वोटिंग हुई है। यानी कि पचास से साठ के बीच में सभी लोगों के, सभी लोगों के रो स्कोर घूम रहे हैं, सभी लोगों के यहाँ पे रो स्कोर घूम रहे हैं। आप लोगों ने ध्यानपूर्वक देख पा रहे होंगे अभी। अब वीडियो के सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट पार्ट है ना उसके बारे में चलते हैं, फिर अब उसके बाद में आप लोगों का कट ऑफ का, आ, कट ऑफ के बारे में देख लेंगे आखिरकार कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो सबसे पहले हम लोग परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो दोस्तों परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन के ऊपर काफ़ी सारी वीडियो देख ली होगी, पर मैं हम थोड़ा सा कुछ अलग बात करने वाले हैं, क्योंकि जो, जो देख लिया उससे क्या मतलब हम लोगों को जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है इसके अंदर देखते हैं। देखो आप लोगों का जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होता है वो आप लोगों का इस समय आप लोगों ने रेलवे ने लागू कर दिया आप लोगों का, जो पहले नॉर्मलाइजेशन होता था तो जो 2018 में, और अब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन हो रहा है। अगर आप लोग ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो, अगर कोई शिफ्ट वन हुई है यहाँ पे, शिफ्ट टू हुई है, शिफ्ट थ्री हुई है, अगर आप लोगों ने इसको ध्यानपूर्वक देखा होगा तो आप लोग खुद ही मेरी मेरी, मेरी बातों का जवाब दोगे, आप लोग खुद खुद दोगे। इसके अंदर आप लोग ध्यान से देखो, ये वाली लाइन देखो, पहले ये वाली लाइन देखनी है आप लोगों को, ये वाली लाइन देखो आप लोग, और ऊपर देखो ईजी पेपर है, मॉडरेट पेपर है, टफ पेपर है। बस इसको समझ गए तो समझ लो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन आप लोग आराम से समझ जाओगे। इसके भी पैंसठ मार्क्स आए जब भी इसकी सौ परसेंटाइल बन रही है, इसके बासठ आए, इससे कम आए इसके, जब भी इसकी सौ परसेंटाइल बन रही है, इसके साठ आए जब भी इसके कम आई है, और जबकि साठ नंबर आप लोगों के इससे भी कम है, इससे भी कम है इसके, जब भी इसकी सौ परसेंटाइल बन रही है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए दोस्तों, इससे जो शिफ्ट थर्ड हुई थी ना, इसका पेपर टफ आ गया, और जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन हुई तो इसके ये इसके बराबर आ गया, ये इसके बराबर आ गया, ये इसके बराबर आ गया। कहने के मतलब है आप लोगों को रेलवे वो वाला मौका नहीं देने वाला कि आप लोग घर में ये बोल दो कि मेरा पेपर टफ आया था इसलिए मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि टफ आया है तब भी आप लोग जितने भी स्कोर ले रहा होगे उसको मैक्सिमम कैलकुलेट करेगा उसको सौ परसेंटाइल पे, सौ परसेंटाइल, सौ परसेंटाइल पे, क्योंकि जब शिफ्ट थर्ड पेपर हुआ था तो सबसे सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम मार्क्स आया है वो साठ ही आया है, और यहाँ पे जो मॉडरेट शिफ्ट आई थी ना, जो मैक्सिमम मार्क्स आए यहाँ पे बासठ आए हैं, और यहाँ पे शिफ्ट फर्स्ट हुई थी ना तो मैक्सिमम मार्क्स पैंसठ आए हैं। तो जो मैक्सिमम मार्क्स आता है उसी के ऊपर भी आप लोगों की परसेंटाइल यहाँ पे रेलवे निकालना चालू कर देता है। अगर आप लोग यहाँ पे एक ही मैं परसेंटाइल निकालूं तो परसेंटाइल किस तरह से निकाली जाती है रेलवे के फॉर्मूले के द्वारा, परसेंटाइल इस तरह से निकाली जाती है। आप लोगों के यहाँ पे नीचे तो आप लोगों के यहाँ पे जो भी बच्चे यहाँ पे, जैसे सौ बच्चे भाग लें तो सौ वाले लिख देंगे, अगर दो सौ बच्चे भाग लेते हैं दो सौ वाले लिख देंगे। और ये जो संख्या लिख रहे हैं ये वो वाली संख्या है जिसमें फर्स्ट शिफ्ट में भाग लेंगे वाले बच्चों की संख्या है। अगर सेकंड शिफ्ट में एग्जाम दिया है तो सेकंड शिफ्ट की संख्या लिख दो टोटल। अगर आप लोगों ने थर्ड शिफ्ट में एग्जाम दिया है तो यहाँ पे थर्ड शिफ्ट की यहाँ पे टोटल संख्या लिख दो। कहने का मतलब है आप लोगों को परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन निकालने के लिए रेलवे का फॉर्मूला किस तरह से होता है, नीचे वो वाली संख्या लिखो जो आप लोगों की टोटल संख्या आप लोगों के हॉल में बैठी हो, आप लोगों के साथ में एग्जाम में बैठी हो, और ऊपर वो, वो वाली संख्या लिखो यदि आप लोगों से नीचे कितने बच्चे हैं। अगर आप लोगों के सौ में से सत्तर नंबर आ रहे हैं तो नीचे कितने बच्चे हैं उनको यहाँ लिख दो, या फिर बराबर है उनको यहाँ लिख दो। अगर सत्तर, सत्तर नंबर आ रहे हैं और सत्तर आपसे नीचे हैं तो सत्तर को यहाँ लिख दो। अगर सत्तर मतलब कितने से ऊपर हो आप लोग, कहने का मतलब है कुल मिला के आप लोग, जैसे मैं इसकी परसेंटाइल निकालूं यहाँ पे आप लोगों का परसेंटाइल निकालता हूँ मैं इसको, आप लोग ध्यानपूर्वक देखो। जैसे मैं इसकी परसेंटाइल निकालूं तो हाईएस्ट ये वाला मार्क है, ये, ये वाला मार्क्स हाईएस्ट रो स्कोर ये वाला है, तो इसकी परसेंटाइल भी सौ बन गई। कैसे बन गई यहाँ पे कितने कैंडिडेट है फर्स्ट शिफ्ट में, एक दो तीन चार पाँच, पाँच कैंडिडेट है और दूसरा छः खुद है यहाँ पे, तो टोटल कैंडिडेट तो कितने हो गए फर्स्ट शिफ्ट में छः हो गए।
और छः, और ये कितने से ऊपर है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच जने से ऊपर है ये, और एक खुद छः, या रेलवे ने खुद बोला है उसके बराबर या उस, उस, उससे कितने ऊपर है, तो इसके छः हो गए यहाँ पे, तो छठे नंबर पे हो गए। और इसको परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन से ये गुणा कर दो। जैसे आप लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे, आप लोग यहाँ पे जैसे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन निकालोगे तो जैसे छः कट गया तो इंटू वन यानी कि सौ परसेंटाइल बन गई। इसी तरह से आप लोग यहाँ पे किसी भी शिफ्ट का निकाल लो, किसी भी शिफ्ट का निकाल लो, आप लोग इसका निकाल लो, चाहे इसका निकाल लो, इसका निकाल लो, किसी भी शिफ्ट का निकाल लो, आप लोग यहाँ पे आप लोगों को इसकी सौ परसेंटाइल, सौ परसेंटाइल आएगी। क्यों? क्योंकि इसका रीजन आप लोग देख सकते हो, अलग अलग रो स्कोर है, इसका भी रो स्कोर अलग है, इसका भी रो स्कोर अलग है, अलग है, इसका भी रो स्कोर है। कहने का मतलब है इसको ध्यानपूर्वक समझने की कोशिश करो तो ये वाला स्कोर आप लोग ये वाला स्कोर देखो और ये वाला स्कोर देखो, इसके रो स्कोर साठ आए पर जब भी इसकी परसेंटाइल कितनी बनी है 83.33, इसके रो स्कोर 59 आए तब भी इसकी परसेंटाइल 83.33 बनी है। अगर इसके रो स्कोर 58 आए तब भी इसका रो स्कोर यहाँ पे, या तब भी इसकी परसेंटाइल 83 बन रही है। कहने वाले ये वाली परसेंटाइल और ये वाली परसेंटाइल और ये वाली परसेंटाइल, इनको आप लोग देख पा रहे होंगे सेम परसेंटाइल बन रही है, समान परसेंटाइल बनी है। क्यों? क्योंकि इसका तो पेपर ईजी आ गया इसलिए समान बन गया, इसका मॉडरेट आ गया, इसका टफ आ गया, जिसकी वजह से यहाँ पे समान परसेंटाइल बन रही है। तो आप लोगों का कोई फर्क नहीं पड़ता, आप लोगों का यहाँ पे पेपर टफ आए कोई फर्क नहीं पड़ता, आप लोगों के यहाँ पे पेपर टफ आ या इजी या मॉडरेट आ, उसका पूरा का पूरा काम रेलवे कर देगा परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन के अकॉर्डिंग। तो कहने का मतलब कुल मिला के यहाँ से एक कंक्लूजन, एक कंक्लूजन निकलने बाकी है। अभी अभी आप लोग रुको, अभी तो आप लोगों का परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होना बाकी है, उसके बाद में आप लोगों का यहाँ पे कट ऑफ निकल के आएगा कितने जाने वाला है। अब कट ऑफ की बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो कट ऑफ की बात करें यहाँ पे, अगर आप लोग जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी एसटी जो भी कैटेगरी आप लोग यहाँ पे, जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे कैटेगरी जनरल है, एक तो आप लोगों का ओबीसी है, ओबीसी है और एक ईडब्ल्यूएस है और आप लोगों का एससी है और एसटी है। इनको ध्यानपूर्वक देखो, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी एसटी। अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से हो, आप लोग किसी भी जोन से हो, आप लोग यहाँ पे मैं जो बता रहा हूँ इससे हाईएस्ट नहीं जा सकती, क्योंकि ये काफ़ी सारे बच्चों के यहाँ पे कई तो कमेंट देखें, कई तो यहाँ पे वीडियो देखें, कई सारे एग्जाम रिव्यू देखें, उसके बाद का ये मैं एनालिसिस बता रहा हूँ आप लोगों को। यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी से कोई बंदा है और जनरल कैटेगरी से बंदा है कोई, तो उसका मैक्सिमम बता रहा हूँ, इससे ऊपर आप लोगों को किसी भी जोन में बहुत रेयर केस में दिखेगी तो होगी तो प्लस माइनस टू होगा, थोड़ा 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 ज़्यादा। अगर आप लोगों के साठ नंबर आ रहे हैं, चाहे आप लोग किसी जोन से हो, चाहे दिल्ली से हो, चाहे वेस्टर्न रेलवे से हो, चाहे आप लोग हाजीपुर से हो, किसी भी जोन से आप लोग यहाँ पे अगर जनरल कैटेगरी से आप लोगों के साठ आ रहे हैं तो आप लोग फिजिकल की तैयारी करना स्टार्ट कर दो, आराम से हो जाएंगे। और इससे नीचे आ रहे हैं तो उसके लिए भी बताऊंगा आप लोग, आप लोगों को उसके लिए भी बताऊंगा। ओबीसी का रेट हो आप लोग यहाँ पे अगर आप लोगों के सत्तावन नंबर आ रहे हैं, आप लोग फिजिकल की तैयारी करो। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो, अब ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आप लोग यहाँ पे पचपन आ रहे हैं तब भी आप लोग फिजिकल की तैयारी करो। किसी भी, किसी भी जोन से आप लोग यहाँ पे एससी से हो, अगर एससी से हो तो आप लोग यहाँ पे बावन पे आप लोग फिजिकल की तैयारी करो, और एसटी पे हो तो आप लोग यहाँ पे कितने पे आप लोगों को यहाँ पे पचास पे आराम से हो जाएगा, पचास कैटेगरी पे। अब कुछ ऐसे बंदे होंगे जिनका यहाँ पे है ना, ये जो बता रहे हैं साठ सत्तावन, जैसे जनरल की साठ, ओबीसी की सत्तावन, ईडब्ल्यूएस की पचपन और एससी की फिफ्टी टू और एस टी की पचास। ये जो मैंने बताई आप लोगों को यहाँ पे, ये तो आप लोगों की फिजिकल के लिए कट ऑफ हो गई, फिजिकल के लिए कट ऑफ हो गई। और ये यहाँ पे जो कट ऑफ बताइए ये फाइनल कट ऑफ में भी क्वालिफाई कर जाएंगे, क्योंकि फाइनल कट ऑफ जो इंक्रीज होगी आप लोगों के यहाँ पे तीन से चार नंबर इंक्रीज होगी। और ये जो अब कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो इनसे कमज़ोर होंगे, यहाँ पे माइनस टू को माइनस टू नंबर लाएंगे, जनरल में माइनस टू करेंगे तो अट्ठावन होंगे, पर अट्ठावन पे उनका फिजिकल तो हो जाएगा आराम से, पर उनको फाइनल सिलेक्शन होने में प्रॉब्लम आएगी। ओबीसी कैंडिडेट होगा सत्तावन में से यहाँ पे माइनस दो करेंगे तो माइनस दो करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों का पचपन आएगा, तो पचपन में उनका सिलेक्शन तो हो जाएगा फिजिकल में, पर वहाँ पे आप लोगों को फाइनल फाइनल में दिक्कत आएगी यहाँ पे। और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में इस तरह से यहाँ पे माइनस टू करोगे तो तिरपन आ जाएगा, तिरपन में फिजिकल में तो आप लोग तैयारी घुस जाओगे, पर फाइनल में आप लोगों को प्रॉब्लम होगी, क्योंकि फिजिकल में तीन गुना ले रहे हैं तो तीन गुना में शामिल तो हो जाओगे, तीन लाख में नाम तो आ जाएगा आप लोगों का, पर फाइनल में आप लोगों को दिक्कत आएगी। तो कुल मिला के कहने का मतलब है यहाँ पे अगर इससे नीचे आप लोगों के माइनस टू नंबर आ रहे हैं तो आप लोगों को फाइनल में दिक्कत आएगी, फिजिकल में आप लोग क्वालिफाई हो जाओगे। और ये वाले नंबर आ रहे हैं तो फाइनल और आप लोगों को फिजिकल दोनों में आप लोगों के यहाँ पे कट ऑफ को कंप्लीट आप लोग क्वालिफाई कर जाओगे, उसकी टेंशन करने की आप लोगों को जरूरत नहीं है। ये जो मैंने कट ऑफ बताई आप लोगों को यहाँ पे, आप लोगों का ये ये जो कट ऑफ बता रहा हूँ आप लोगों का तीन लाख ग्यारह हज़ार टोटल टोटल तीन गुना लेगा ना वैकेंसी का, तो एक लाख एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनतालीस का तीन गुना लेगा तो तीन लाख ग्यारह हज़ार दो सौ सत्रह स्टूडेंट को लेगा यहाँ पे। तो कुल मिला के बात यही है आप लोगों को यहाँ पे आपका नंबर इसमें देखने को मिल जाएगा जो मैंने आप लोगों को कट ऑफ बताई है। और ये परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन के बारे में बात करी और ये आप लोगों को यहाँ पे मैंने आपसे लोगों के इनके बारे में बात करी, तो आप लोग खुद देख पा रहे होगे अपनी आंखों से कि आप लोग किस तरह से यहाँ पे। और एक और क्वेश्चन ये वाला उठता है आप लोगों को यहाँ पे कि आप लोगों के जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा इसके बारे में अभी कुछ कह नहीं सकते, क्यों? क्योंकि जो चीज़ें होती है वो तो मैंने समझा दिया, पर कितने नंबर बढ़े कितना नहीं है ये आप लोगों की यहाँ पे ईजी शिफ्ट के ऊपर, टफ शिफ्ट के ऊपर और आप लोगों का मॉडरेट शिफ्ट आती है उसके ऊपर निर्भर करता है कि आप लोगों के यहाँ पे अगर कोई टफ शिफ्ट आ गया और आपके चालीस नंबर भी आ रहे हैं फिर भी आप लोगों के यहाँ पे आराम से सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी नज़र आ रही है। कहने का मतलब मेरा यह है। तो ये था आज का ये वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के यहाँ पे रेलवे ग्रुप डी की यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन के बारे में बात कर ली। और जो बड़े एक यूट्यूब चैनल है जो कि टॉप तक का यूट्यूब चैनल है उसके अंदर मैंने आप लोगों को यहाँ पे बात करी यहाँ पे कि कितना कितना क्या स्कोर रहने वाला है इनका, जो कि आप लोगों को यहाँ पे छियासी हज़ार लगभग लगभग एक लाख बच्चों ने यहाँ पे वोटिंग कर दी होगी। अभी जाओ तो आप लोग वहाँ पे देख सकते हो। तो ये था आज का वीडियो, चलो मिलते हैं जल्दी अपने एक अच्छे से नेक्स्ट वीडियो के साथ।